क्या अमिच शाह एक बार फिर से देश को एक ग्रह मंत्री बनेंगे? क्या हो मिनिस्ट्री अमिच शाह के पास शाह की? विल, चार जून के पहले खाब तो यही थे कि सब कुछ बीजेपी के फेवर में रहेगा. लेकिन चार जून को रिजल्ट आया और उसके बाद हालात बतल गए. चार सो पार तो दूर, बीजेपी खुद बहुमत के अंकले से दूर रहे गई. लेकिन अब बीजेपी मजबूत होगी या मजबूर होगी? तरही ये सवाल इस बात पर निरभर करता है कि क्या अमिट शाह को मौका मिलेगा? ग्री Обनत्राले का? या जो खबरे चल रही हैं कि अमिट शाह से ग्री -,मंत्राले ले लिया जाए. ये सवाल मजबूरी और मजबूति के तरव इशारा करता है. योकि BJP कहने को 10 साल से सरकार में है लेकिन आखरी के 5 साल में BJP ने अपने एजंडे की जात और बड़ी चीज़ों को किया उदाहरण के तौर पर जम्मो कश्मीर से आर्टिकल 73 खतम करना अमिश्शा के कारिकाल में राममंदिर का फैसला जो है वो अमिश्शा के कारिकाल में आया कहीं विरोध नहीं हुआ सारा काम हो गया CA विरोध के बावजूत पारित किया गया नागरिक्ता संशोधन विधेयक NRC अमिश्शा के कारिकाल में आया UAPA Act में संशोधन अमिश्शा के कारिकाल में हुआ, SPG संशोधन बिल अमिश्शा के कारिकाल में आया, लेकिन अब अमिश्शा को लेकर question mark है, और BJP के सामने बड़ी बात ही है कि अभी बहुत सारे एजंडे जो हैं, वो बाकी हैं. इसलिए में लगा इस सवाल हम आपसे पूछें कि क्या अमिश्शा दुबारा home minister बनेंगे? वेले इस सवाल का जवाब आप comment section में दें, लेकिन इसके लावा अगर आप probo app पर जाकर, जुसका link हमने description में डाल रखा है, comment section में डाल रखा है, वहाँ जाकर अगर आप इस सवाल का जवाब देते हैं, probo app पर कि अमिश्शा को देश का ग्रिमंत्री बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, तो आप धेरो इनाम जीत सकते हैं. सिर्फ आपको इतना जवाब देना है कि अमिश्शा देश के ग्रिमंत्री बनेंगे या नहीं बनेंगे. probo एक ऐसा app है जो आपकी राय लेना पसंद करता है, और आगे हमारे वीडियो के माध्यम से हम आपको probo से जुड़े ऐसे बहुत सारे सवालों का, जो रोस बर्रा के सवाल है, उनके जवाब हम आपको देते रहेंगे, कि आपको जवाब देना है कि आप कॉमेंट सेक्शन में राय की जगा वहां रह दीजिए. probo वो app है जिसके दो करोड सधिक यूजर है, आपकी राय लेता है कि यवाल हाँ या ना में, सिर्फ आपको अमिश्शा बनेंगे या नहीं बनेंगे, हाँ या ना, और बहुत सारे नाम है, इंस्टेंट विड्रॉल है, दो करोड सधिक यूजर है, और लीगलाइज़ रैप है, क्रिकेट, पॉलिटिक्स सब वहां चलता है. खेर, यह जवाब आप वहां दीजेगा, कॉमेंट सेक्शन से क्लिक करके, लेकिन हम आपको बता दे कि चंद्रबाबू, नाइडू और नितीश कुमार के साथ की सरकार बन रही है. अब नाइडू और नितीश कुमार वो इंसान है जो यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट, बीजेपी के चाहती है, बीजेपी का प्लाइन चल रहा था कि वन नेशन वन इलेक्शन हो जाए, यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट लागू कर दे जाए, मुस्लिम आरक्षन खतम कर दिया जाए, प्लेसेस और वर्शिप प्लाइन बदलाव कर दिया जाए, इसके लावा वक्त बोर्ड खतम करने की बात चल रही थी, महिला अरक्षन की बात चल रही थी, 70 साल के बज़ूर्गों के लिए मुफत तिलाश, पेपर लीक और बहुत सारे इशूस थे, इन तबाव मसलों पर बीजेपी प्लाइनिंग के बैठेती सौ दिन के अंदर कुछ करेंगे, लेकिन आप क्योंकि हालात वैसे हैं नहीं, जेडियू और चिदरबाबू नाइडू ने भले ही इंडिया की बैठक में समर्थन दिया हो और बड़ी-बड़ी बाते कहीं और ये कहा हो कि भाईया सब आपके लिए हैं, आप सब कीजिए, हम आपके साथ खड़े हैं, लेकिन बीजेपी भी जानती है कि अपने दम पर सरकार होने से वो इनके विरोध के बावजूद भी इन मुद्दों को लागू कर सकते थे, यसे अब पक्का नहीं है कि C.A. आएगा नहीं आएगा, या UCC लागू होगा नहीं होगा, मुस्लिम आरक्षर बैन होगा नहीं हो और अगर अमिट्शा की ताकत रही तो बीजेपी इन मुद्दों पर काम करेगी, बीजेपी हला ही कोशिश कर रही है कि दस निर्दलियों को अपने साथ ले लिया है, कुछ जोड तोड जुगार वाली बात भी बीजेपी वाले कह रहे हैं, लेकिन बीजेपी मजबूत या मजबूर होगी, इस बात की कहानी तो गुरू अमिट्शा की नियुक्ती से होगी, अगर अमिट्शा की नियुक्ती हुई तो आप यह मानिये की बीजेपी धीरे-धीरे स्ट्रॉंग होगी, अगर नहीं हुई तो गडबंधन में जेडियू और जिस तरह से शुरुवा तो आप सरकार को जो करना होगा वो पूछना पड़ेगा, यह सारी बाते लिख कर आए, आप पूछिए मना वो जो था नहीं वासेपुर में की, मना थोड़ी ना किये, लेकिन आप परमीशन तो लेना पड़ेगा ना सर आपको, गडबंधन में आप है, अकेले थोड़ी न रही है, पट अमिच्छागेट, इस गोना प्ले इंपोर्टेंट रूल, क्या वो बीजेपी के फिरसे राष्ट्री अध्यक्ष बनेंगे, या ग्रिमंत्री बनेंगे, अगर बीजेपी दोसो बातर क्या आकड़े को पूरा कर सकती, तो शायद वो ग्रिमंत्री बन जाए, नहीं कर पाई, तो वो साइड हो जाएगे, और यही तरह कर देगा, बीजेपी मजबूत है, यह मजबूत है.